आज के इस वीडियो में देखने वाले जो भी छात्र BSc 2nd year में है, केमिस्ट्री का हम पेपर लेके आए तो केमिस्ट्री में आपको जो पेपर हो जाएगा वो हो जाएगा physical chemistry, ठीक है। तो physical chemistry जितने भी you MP के स्टूडेंट हैं, मध्य प्रदेश की बात करूंगा, मध्य प्रदेश के ऑल University के लिए कौन कौन से Important Question रहने वाले हैं, आप उन क्वेश्चनों को देखेंगे, ठीक है। तो आप physical chemistry को ओपन करिए, मध्य प्रदेश के सभी छात्र, केवल MP के छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, MP के, याद रखना आप MP के स्टूडेंट हैं तो आपको फटाफट ओपन कर लेना है physical chemistry को। और physical chemistry में सबसे पहले आप क्या क्या पढ़ेंगे ध्यान से देखिएगा। यहां आपको ऊपर इंग्लिश में आपको दिख जाएगा, आप इंग्लिश का आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, यहां से लेकर इसका इंग्लिश दे रखा है और मैं आपको यहां इंग्लिश और हिंदी दोनों में करा रहा हूं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब यहां ध्यान से देख लीजिएगा आपको क्या क्या करना है, यहां क्या क्या पढ़ना होगा वो देखिए। यहां आपको देखना है पहला जो आपका physical chemistry में क्या है, MP के ऑल University के Important Question है, वो चाहे आप किसी भी University से हो, आप सिलेबस खुद देख सकते हैं। आपके सिलेबस में सारे क्वेश्चन यदि मिल रहे हैं, जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूं, जितना बता रहा हूं उतना पढ़ना है, क्योंकि पेपर आपके पास में है, बस वही पढ़ना है जो मैं आपको बता रहा हूं, बाकी कुछ नहीं देखना। अब देखो क्या होता है, पहले आप ये देखेंगे कि जो ऊष्मा गतिकी होती है उसकी मूल अवधारणाएं कौन कौन सी होती है, मूल अवधारणाओं को पढ़ना है और उनके और ऊष्मा गतिकी के तीन नियम होते हैं। एक पहला नियम होता है, एक द्वितीय नियम होता है और एक होता है तृतीय नियम, ठीक है। तृतीय नियम भी मैं आपको बता दे, दिखा देता हूं, तृतीय नियम भी एक होता है। तो आप इन तीनों नियमों को अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। देखो यहाँ, और उसके बाद में जस्ट मोमेंट रखेंगे, तृतीय नियम भी हम आपको यहाँ क्लियर कराने वाले हैं। ये देखो, ये बेटा तृतीय नियम, इसके तीनों नियम ऊष्मा गतिकी के प्रथम नियम, द्वितीय नियम, तृतीय नियम को तीनों को याद करेंगे। ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, यहां से आपको नियम देखने को मिलेंगे। और आपको क्या देखना है वही आपको बता रहा हूं, बस जो जो आपको बता रहा हूं हाल ही में कम समय में आपको अच्छे नंबर लेके आना है, तो आपको इतने क्वेश्चन पढ़ने पड़े। ऊष्मा गति के मूल अवधारणाएं, प्रथम नियम, द्वितीय नियम और तृतीय नियम, तीनों नियम पढ़ेंगे। और देखो नेवार्ट्स ऊष्मा प्रमेय, ठीक है, उसके कथन के बारे में आप देखेंगे तो जो जो नट, कह सकते हैं जो नटर्स उस, जो ऊष्मा प्रमेय थी, नटर्स के द्वारा एक ऊष्मा प्रमेय दी गई थी, उस प्रमेय के बारे में आप याद करेंगे। ये पढ़ने के बाद में आपको क्या देखना है, देखो उसके बाद में आपको देखना है आ, <clears throat> ये तो हो गया, और उसके बाद में आपको नीचे जाना है, बस यहाँ और कुछ नहीं पढ़ना। देखो एक है गिब्स फलन क्या होता है, इसको गिब्स फलन के बारे में पढ़ लेना, ये मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा। एक होता है हेल्म हेल्महोल्ट्ज फलन, फलन जो होता है इसको आप पढ़ लेना। और उसके बाद में यहाँ हम एक लास्ट में बस ये समीकरण देखेंगे, इसको मोस्ट इंपोर्टेंट बोलेंगे। ये आपको क्लेसियस क्लेप्रॉन समीकरण, इसको आप देखेंगे, आप इसको पढ़ेंगे, ये आप बस इतना पढ़ेंगे, इसमें यही इंपॉर्टेंट है, मतलब कम समय में अच्छे नंबर लाने के लिए आपको ये पढ़ना है, ठीक है। और हो सके तो अपशिष्ट, यहाँ वो लगा है अपशिष्ट एंट्रोपी की अवधारणा, आप ये पढ़ सकते हैं। अब आप इतने क्वेश्चनों पर टिक लगा दीजिए, बाकी कुछ भी देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको, बाकी कुछ भी देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी इस यूनिट में। अब यहां देखो एक क्वेश्चन यहां से बनता है, कि जो प्रमाणिक अवस्थाएं होती हैं, प्रमाणिक अवस्थाएं और प्रमाणिक जो संभवन एंट्रोपी है हेस, इसको देख लीजिए। हेस का एक नियम आता है, हेस का नियम, ठीक है, हेस का नियम देखिए ये आ गया, हेस का ऊष्मा संकलन नियम, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, आप इसको पढ़िएगा, हेस के नियम को पढ़िएगा। बस इसमें एक हेस का नियम आपको पढ़ना है, मतलब कि आपको पेपर आपके पास में है, बस ये पढ़ना है अभी हाल ही में, ठीक है। उसके बाद में आपका जो दिल करता है एक दो क्वेश्चन या अलग से याद करने का वो कर सकते हो, लेकिन जो मैं आपको बता रहा हूँ प्रॉपर तरीके से बस इतना पढ़ना है। आपको क्या क्या पढ़ना है याद रखिएगा, अपने सिलेबस में नोट करिएगा। ऊष्मा गति की अवधारणाएं, उनके तीनों नियम पढ़ लेना, प्रथम नियम, द्वितीय नियम और तृतीय नियम। और उसके बाद में जो नर्ट्स की ऊष्मा प्रमेय कथन है उसके बारे में पढ़ेंगे, अपशिष्ट एंट्रोपी की अवधारणा पढ़ेंगे, और देखो गिब्स और जो हेल्थ कह सकते हैं हेल्महोल्ट्ज है, इनकी जो फलन थे ये दो दोनों फलनों को पढ़ेंगे, और लास्ट में एक ये समीकरण को देखेंगे और हेल्स का ऊष्मा संकलन जो नियम है उसको आप याद करेंगे। बाकी उसके अनुप्रयोग वगैरह देख सकते हैं इस नियम के अनुप्रयोग के बारे में, बस इसके अलावा कुछ आप एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं देखेंगे। अब हम नीचे देखो यूनिट नंबर दो में जा सकते हैं, आपके में यूनिट हो तो कर लेना, नहीं ना कोई दिक्कत नहीं है, बाकी आप यही पढ़ेंगे जो मैं आपको बता रहा हूँ। ये मध्य प्रदेश की ऑल University के लिए इंपॉर्टेंट है, आप इतना पढ़ के चले जाते हैं। मैं आपसे कह सकता हूँ कि 85% प्लस आप कहीं नहीं बचा, मतलब आपको फेल करने वाला MP के अंदर कोई पैदा नहीं है, इस बात को याद रख के जाइए और यही पढ़िएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, आप अच्छे से पढ़ के जाइएगा। कोई भी दिक्कत आ रही तो हमें कमेंट कर सकते हैं, व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। जैसे ही आपका पेपर हो जाए आप पेपर को हमारे व्हाट्सएप नंबर पर सेंड कर देना, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ठीक है, आप अच्छे तरीके से पढ़िएगा। उसके बाद में देखो यहाँ बोला गया है कथन पदों की अवधारणाएं, इसको छोड़ दीजिएगा। और इसमें देखो स्वतंत्रता याद रखना, स्वतंत्रता की कोटि आप याद करेंगे, स्वतंत्रता की कोटि मोस्ट इंपोर्टेंट रहती है। और देखो आपसे पूछता है गिब्स अवस्था नियम, ये बहुत प्रवस्था नियम के बारे में आपसे पूछता है, इसको आप याद करेंगे, ठीक है। और उसके बाद में हम देखेंगे ठोस द्रव समय सलन वगैरह को छोड़ दीजिएगा, और यहाँ जो मैं बोल रहा हूँ सीसा चांदी तंत्र को भी छोड़ दीजिएगा, और बाकी हटा दीजिएगा इसको। इसमें आपको देखो क्या क्या पढ़ना है, मैं आपको वही बताऊंगा जो इंपॉर्टेंट होगा, बाकी कुछ नहीं देखेंगे हम लोग। उसमें देखो यहाँ शुष्क बर्फ के बारे में आप यहाँ पढ़ लीजिएगा, शुष्क बर्फ क्या होता है, ठीक है, हिम मिश्रण क्या होता है, हिम मिश्रण क्या होता है, इसके बारे में पढ़ेगा। एसीटोन के बारे में पढ़ लीजिएगा, एसीटोन के बारे में ये चीज थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है जो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रहेगी। और उसके बाद में आपको देखो द्रव द्रव मिश्रण के बारे में एक क्वेश्चन पूछता है, द्रव द्रव मिश्रण क्या होता है, जैसे आदर्श द्रव मिश्रण क्या होता है, आदर्श द्रव मिश्रण के बारे में आपसे पूछ लेगा, छोटा सा शॉर्ट में पूछेगा। और राउल्ट, देखो राउल्ट और हेनरी के जो हेनरी था, राउल्ट और हेनरी के नियम के बारे में पढ़ लेना, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। और उसके बाद में अल्कोहल जल को छोड़ देना, एथिल अल्कोहल जल के बारे में पढ़ लेना, चलो इसको पढ़ सकते हैं आप, इसको एक बार देख लेना, पढ़ के जाएंगे आप, बना बना के लिख के आएंगे तो भी अच्छे नंबर से आप पास हो जाएंगे। देखो नवरत्न के वितरण नियम के बारे में आप याद करेंगे, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। और उसके बाद में हम देखेंगे भास आपसे ना नहीं, फिनॉल जल क्या होता है, इसको भी छोड़ दीजिएगा। ऊष्मीय उत्पत्ति अनुप्रयोग के बारे में, तो ऊष्म गति की व्युत्पत्ति क्या होती है, उसका अनुप्रयोग क्या होता है, अब इसको देखें, ठीक है।
आप इतना पढ़ेंगे, ठीक है। फिनॉल जल क्या होता है ये भी छोड़ दीजिएगा। तंत्र अमिश्रणीय द्रव के बारे में इसको सब छोड़ दो। बाकी हम यूनिट नंबर तीन में जाएंगे। यूनिट नंबर तीन में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, यूनिट नंबर तीन में पढ़ेंगे बेटा Physical Chemistry चल रहा है, जो टिक लगा लो, ये कम टाइम में अच्छे नंबर प्राप्त करने के लिए क्वेश्चन दे रहा हूँ, ठीक है। देखो यहाँ है विद्युतीय अभिगमन कैसे कहते हैं, आप इसको पढ़ेंगे अभिगमन को। और उसके बाद में आप देखेंगे तुल्यांकी चालकता किसे कहते हैं, आप इसको पढ़ेंगे, ठीक है। चालकता की तुलना का प्रभाव, देखो तुल, तुलना पर प्रभाव क्या पड़ता है, चालकता का तुलना पर प्रभाव क्या पड़ता है, आप ये पढ़ेंगे। और देखो जो कह सकते हैं कोराल्स का नियम मोस्ट इंपोर्टेंट है, आप इसको पढ़ेंगे। और आर्हेनियस का विद्युत अपघटनीय नियम एक सिद्धांत दिया था आर्हेनियस ने, ठीक है, तो आप इसको पढ़ेंगे। उनकी सीमाओं को भी याद करेंगे साथ में, ठीक है, याद करना जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से लेकर सिद्धांत की सीमाओं के बारे में, ठीक है। और बाकी यहाँ देखो ऑस्टवाल्ड का तनुता का नियम को पढ़ेंगे, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ऑस्टवाल्ड का तनुता का नियम आप इसको पढ़ेंगे। मैं लॉक कर रहा हूँ, आप उसको ध्यान से देख लेना, बाकी कुछ देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। और अभिगलनांक किसे कहते हैं इसको पढ़ लेना। और एक आता है, एक सिद्धांत था डीएचओ सिद्धांत, एक डीएचओ सिद्धांत के बारे में पढ़ेंगे आप लोग। और इलेक्ट इलेक्ट्रोड अभिक्रिया क्या होती है, इलेक्ट्रोड अभिक्रिया के बारे में पढ़ेंगे। बस इतना पढ़ना है आपको यहाँ। और उसके नीचे एक और यहाँ देखो दे रखा है, बस इतना पढ़ना है ऊपर। और मानक इलेक्ट्रोड विभव क्या होता है आप इसको पढ़ेंगे। विद्युत रासायनिक सरणी को पढ़ेंगे और उसके महत्व को याद करेंगे। विद्युत रासायनिक सरणी क्या होती है, उसके महत्व क्या होते हैं, ये पढ़ेंगे। हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड क्या होते हैं आप इसको पढ़ेंगे। सेल एक होता है सेल विभवांतर बल के बारे में बोलते हैं, बी बी बोलते हैं इसको, ठीक है, ये पढ़ लेंगे आप। एकल इलेक्ट्रोड विभव और उनका मानक मानक जिसे कहते हैं ना मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड क्या होता है, आप इसको पढ़ेंगे। मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड देखो सेल बीबीवा, ठीक है, उसके बारे में पढ़ेंगे। और मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड के बारे में, मानक हाइड्रोजन विभव के बारे में और विद्युत रासायनिक श्रेणी और उनके महत्व को, बस इतना पढ़ेंगे। और चौथी यूनिट में जाने के बाद में ध्यान रखना, चौथी यूनिट में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं। चौथी यूनिट में देख लो क्या क्या पढ़ोगे आप लोग। चौथी यूनिट में आप पढ़ोगे, देखो <clears throat> धातु धातु आयन को छोड़ देना, रिडॉक्स इलेक्ट्रोड को पढ़ेंगे। इसमें देखो इसको आप ये पढ़ेंगे, इसको याद करेंगे। जो रिडॉक्स इलेक्ट्रोड्स होते हैं आपके बुक नोट्स गैस पेपर में सारा लिखा होगा, आप उसको ध्यान से टिक लगा लीजिएगा। उसके बाद में आता है सांद्रता सेल्स के अनुप्रयोग के बारे में छोड़िएगा, और इसके बारे में कुछ नहीं पढ़ना हमें। पीएच और पीके की परिभाषा पढ़ेंगे। हाइड्रोजन क्या होता है आप इसकी हाइड्रोजन की परिभाषा के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। और इसके बारे में हम देखेंगे बर्फ, बर्फ क्रिया, देखो यहाँ आता है बर्फ क्रिया की क्रिया विधि। आप देखो बर्फ की जो क्रिया विधि होती है, ठीक है, बफर बोलते हैं इसको, उसकी क्रियाविधि के बारे में आप याद करेंगे, क्रिया की क्रियाविधि, बफर की क्रिया की क्रियाविधि आप याद करेंगे, ठीक है। धारा घनत्व को छोड़ देना, पॉलीग्राफी इसको भी छोड़ देंगे, और इलेक्ट्रॉइड की अभिक्रिया, इसको भी आप इलेक्ट्रॉइड पर अभिक्रिया कैसे होती है आप वो याद कर लेना, ठीक है, और उनके अनुप्रयोग के बारे में आप याद कर लेना, ठीक है। उसके बाद में लवणों का जल का लवणों का जल का अपघटन क्या होता है, आप इसको पढ़ सकते हैं। एंडरसन एक हजल समीकरण थी, इस हजल समीकरण के बारे में आप याद कर लेना, इतना पढ़ेंगे। और पांचवी आप यूनिट में सिर्फ ये देखेंगे, पांचवी यूनिट में जाएंगे, पांचवी यूनिट में आप ये देखेंगे, आगे पीछे हो सकती है यूनिट आपकी, लेकिन आप मध्य प्रदेश के ऑल University के लिए इंपोर्टेंट है, इससे बाहर कुछ नहीं जाएगा। देखो अधिशोषण क्या होता है, अधि अधिशोषण, अधिशोषण और अपशोषण, ठीक है, याद रखना अधिशोषण और अपशोषण क्या होता है, इन दोनों में परिभाषा याद कर लेना, ठीक है। इनके प्रकार के बारे में पढ़ लेना, ये कितने प्रकार के होते हैं। और उसके बाद में एक आता है प्रेरणा का वर्गीकरण और प्रेरक के अनुप्रयोग के बारे में, ठीक है, आप इतना और देख लेना, बस एक क्वेश्चन देखेंगे, बाकी ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, एंड लो एंड अवशोषण की संदर्भ। इतने पढ़ के आप 2022 में 85% प्लस लेके आएंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर करना है, कोई भी दिक्कत है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और ये Physical Chemistry में बस इतना पढ़ेंगे, बाकी इनऑर्गेनिक ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को मैं वीडियो अपलोड कर दूंगा। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। Thank you for watching video, bye bye.